तो लोग हमें लूपने के लिए ऐसे आ जाते हैं मतलब की पता लिए क्या जानवर है कि क्या है मतलब बिल्कुल जानवर वाला भी है जब मुझे यह पता चला में ठुका कि जब उसने मुझे काट किया मतलब मतलब एक लड़की ने की, मतलब कीना रहा है, मुझे बाद में पता चले, ये बात में तो न मेरे दिल में बहुत अर्टकी है नमस्कार, मैं आप सब की काजल मंगलम की दोस्तो, मैं आज आप सब के सामने एक ऐसे सक्षियत को लाई हूँ और मैं परिचे करवाने जाईब, जो पटियाला शहर में रहते हैं, वो एक ट्रॉंजेंडर है, ट्रॉंज हूमेन है बहुत सारे इनकी नाम, और ये अल्रेडी सिंगर भी हैं, और बहुत सारे ऐसे समाथ सेवा भी किये हैं इनोंने और इसके साथ साथ तो बहुत बड़े बड़े जो सेलेबरेटी की साथ, इनकी साथ आना जाना भी हैं मैं ऐसे सक्षियत से मिलवा रही हूँ, उनकी नामें सिम्रन महंत नमस्कार सिम्रन महंत जी, क्या हाल हैं? नमस्कार काजल जी, मैं बहुत अच्छी हूँ आपके दुवा से आज मैं यहां पर बैठी हूँ, आपके सामने आई हूँ, मुझे अच्छा लग रहा है ये विशय को लेके तो बहुत कुछ आजकल तुमारी उपर उंगली उठाये जा रहे हैं वो ये बात है कि जो मिटू लड़ा जिस परसन की साथ आपकी शादी हुआ था आप ट्रॉंस हुमें थे तो ट्रॉंस हुमें के साथ उन्होंने शादी किये थे तो दो साल उन्होंने आपकी साथ गुजरने के बाद मतलब आपकी साथ जो भी किया है दो साल तो उसकी बाद उन्होंने को पता चलता है कि यह एक हिन्नर है तो एक ट्रॉंस हुमेंने बोलके पता चलता है तो आपको रिजेट करने में आगे बड़े हैं तो आप क्या कहना चाहते है इसकी बादे देखो अगर भी फॉर कि आपने मेरे से बात करिया है कि मतलब starting से beginning से کا अज़ तो हमारी life में जो faces how to है जो हम धुवित कर था दो हम स्वसाइटेस से फेस करते है वह तो एक different बात दो हमने कर दुम हमने करना है वह तो हम सारे करते हैं लेकिन उस faces के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ जो सीहों धिया है से मिलन के अप्रून दी स्वांज हो जाते हैं हदो अच्छे चेलेोब फॉरत्र स्वाइट दियुट घो तिया एंड़ फ्रैंड से करन एंहों ऱ्यून आपल्व्य नहीं है कि जना है हो जाते हैं गएजिए, दंधान होग चारण कि ऑसे दिर आ आ गएल加ा तो यह सब चलते चलते, ऐसी मेरी लाइफ में वह मिठु लड़ा जो था, एक केंडरों का प्रोग्राम हुआ था तीन साल पहले होली पे, होली सेलिबरेशन के लिए मुझे प्रितिम हनजी ने वहां पे बुला रखा था, संगरूर में, तो वह हमारी केंडर है, संगरूर वा यह भी कॉंग्रेस लीडर है मिठु भी और इसने मतलब वहां पी यह सब आया हुए हो थे, तो मेरे को उनके कुछ कॉंग्रेस लीडर सब के साथ इंटेउज करवा रहे थे, तो यह वहां पे था मिठु, मैंने भी इसको देखा, इसने भी मुझे देखा, तो वहां पी चल तो उसके बाद यह मिठेन नंबर लेने के कौशिश कर रहा था, मैंने इसको इग्नॉर कर दिया था, मैंने इसको नंबर नी दिया वाँ प्याई स्वे, यह उपर वाले को मान के, आज मैं यह जो मैं सबसे पहले एक बात और सारी ओडियन्स को, कि यह जो इंटर्वी दे र मैं जिसको मानती हूँ, मैं उनको साक्षाद मान के यह इंटर्वी दे रही हूँ, इसमें कुछ गलत, कुछ फॉर्मल्टी या मुझे वो फेम बनाने के लिए मतलब यह इंटर्वी नहीं दे लिए, यह एक दिल की जो आपने मेरे से बात पूछी है, जो आजकल यह मेरे प कुछ करा वहां पर हमने खनपाट साब का पाट वरक हुआ था, तो उसकी जो वो फोटो हैं वो लोगों को कहता कि नहीं यह सिंगन मुझे शोचल मीडिया पर मिली थी, गलत पाव, वो मुझे पहली बार प्रितिमाहन जी के घर पर मिला था अपने बोस के साथ, वेजिंदर दिन के बाद जब इसके फोन आईगे, बात मुमारी होईगी, चलो उस टाए मैं अलॉन थी, मैं लॉनली थी करती थी कई दिनों से, मैंने इसको एक्सेप्ट कर लिया थोड़े मतलब दिन में, तो फिर यह पत्याला आता जाता रहा, इसने बहुत सारी अपने बारे में बत है हस्ताईल बहुत अच्छा था तो न Изजी नहीं पता कि सिम्रan शादी के बाद मुझे फस्स माइट पे पता चला ह। यह घलत बात है वहा पी मेरा बार बार नाम बारो बार नांस्क हो रहा था कि सम्रन महंत पतेला से और मैं खुद भी गह रही थी मैं SIMRAN मुझे भी सोशल मीडिया से पता चलाता तो वही क्वेश्चन में आपके सामने रखी मगर आपको शादी से पहले भी उनकी साथ कई आना जाना था हां मैं भी बता रही हूं तो लेट मी कंपलेट तो फिर क्या हुआ यह मुझे आप फर्स्ट मतलब ट्रिप जो मेरा था लाइफ का इसके साथ तो वह हम दोनों ने मिलके तहं किया इसने मेरी बायर टिकट करवाई वह फ्लाइटी कैंसल होगी थी वहां पर मनाली की तो कुल्ल मेरे मनाली में गही थी इनके साथ तो मनाली में जाके हमने स्टे किया वहां पी हो अंलो में में इक दो प्लेस सी वहां पर तो मुझे मैं बड़ा देखती गई पहले तो वो मेरी शर्वाद थी क्योंकि बॉइज होते हैं हमारी community के बच्चों को use and throw financially यह बहुत दिक्कत आती है हमें financially ज्यादा यूज करते हैं और अपने मतलब पीछे जाला लोग यूज करते हैं चाहिए कि नर जो हैं जितने भी सुंदर हो मतलब लड़कों से तो सब परशानी है तो मतलब इसलिए मुझे हट के विश्वाश दिलवाया मैंने इसको कहा था कि देखो मिठो मुझे अपने ममी पापा की क बहाँ मैं जिनों ने मुझे जनम दिया मैंने इनको पोला था कि मैं और मै तो अए टो तो कैसे करोगे तो यह को पीर कोई कोई बास नहीं Programma नर ओेखोंगा में तुम्हे प्यार करता हूँ और मैं साटी दुनिया को दिखाऊंगा में तुम्हे प्यार करता हो है ल ful beside my ruined करने हैं बेताना है वह मतलब जब देखता था मेरा lifestyle मेरी luxury life मेरी glamour life यह सब देखता था तो वह impressed था काफी इन चीजों से impressed था तो मतलब वो कहता था कि सिम्रन नहीं आप लड़कियों जैसे मतलब आप लगते हो पहले तो वो ऐसे कहता था चलो फिर मतलब जब हम मिले तो वो फर्स्ट ट्रिप हमारा ओवर हुआ उसके बाद हम इसकी एक्साइटमेंट और बढगी मेरी तरफ तो फिर उसके बाद नेक्स को और बढ़ाना है तो मैंने वोल जल तो रहा है आप दोनों इथी कि और भी साथ एक सुनाप्षी महंत है रहा है ज़ भी मुझे लेके गई थी शादी से पहले है न उनके बच्चे थी परवारता काफी गयस्प थे और मैं थी एक दो मेरे चेले भी थे साथ में तो हम सारे तो सब के सामने इसने कसम खाई थी है दो एक साण बाबा की olabilir मगाला क्रों मैं अऑए जिस पर साथ जनम की करई। 과 यह नहीत है जैसे भी है झाण बाबा की यह नहीं जी मेरे काता मैं तो कही पता नहीं है तो सिर्दी करा था क्या स्टा रहा है मेहाली बात है चुने पाहि माके मंदेर में बोला, अब मारे बेबी ममें टेको कैशेजा, कैसे का रेवी आपको में कुली से किसे में हritesु.. तो मैंने बोले। अःफ घाला मेरे अचलो ठीक है। मैंने बोला है, चोह आप मेरे ममी बात करवाना…… तो यह दो बार मंभा से भी बात परवाई मैं अब बताय था तब उनको कि मैं ऐसे की इन्रूम हलो हाई हुई मेरी मतलब इन्हों वहाँ पर घृम है कर ले चाहे कुछ हो जाएए जादी तो मारे साथ परवा नहीं है तो मैंने ठीक है, मैंने बोला, तो कोई बात नी, तो पंजाब जाएंगे, तो वहां पर देखेंगे कैसा साथ, कैसी शादी होगी, कैसा क्या होगा, हमारी कुछ प्लैनिंग नी थी, वहां पर तो कस्मी खाई थी, चलो वो भी ट्रीपोबर करके, तो हम वापस आगें, तो व लोगडाउन में हमारी बात भी होती रहती थी थोड़े बीजी रहने लगया आ जाने रह थे गर पे डेरे में तो डेरे में आके जाते थे क्योंकि वहां पी यह गाउं के सरपंच थे इन्होंने मदलब लोगडाउन करके वह नाके नुके लगाये हो थे एक गाउं से दूसरे दूसरे को नहीं जाने देते थे थे बीजी चल रहे थे उन दिनों में हमारी बात होती होती थे तो यह कहते थे कि नहीं से इम्रान जल्दी शादी कर दी है जब थोड़ी से रहत मिली शादियों की तो वहां पर पचास बंदे अलाउड कर दिये थे गवर्मेंट ने मतलब जैसे आती थे हैं पचास पचास बंदों की तो पचास बंदे इनों ने अलाउड कर दिये थे तो मैंने मेरी फ्रेंटी एक तो नाक्षी मेरी बहुत को लोज फ्रेंड थी मैंने उससे बात करी कि जो वह बात चल रही है तो मतलब वह हमें कम्प्लीट कर नहीं है तो मुझे तो अपने वुजूद पता ही था कि मैं कीजनर हो हमारे साथ तो सब फेक कर के जाते मुझे पहले डर लगता था लेकिन जब ये कस्म खाता था कई बार बीच में हमारे बिफॉर मैरीज एक दो बार हमारी लडाई भी हुई वैसे हो जाती है लडाई जगणा तो मैं ये किका थे लिए ने अशाध राना होले साथे हाह दो भी हो जग Irish काषो थे अवायो Все बएंट है क्षाया ऑट टो मुझे पेज़े मिंहें के बहुत पयार करता हूंन और तुमारे बिना बिल्कुर नहीं रह सकता ओर तुमारे से ही शादिकरने तुमारे साही साहा साथ ला यह बोला कि नहीं, मैंने बोला आप तो हिंदुएजम से बिलॉंग करती हो, मतलब मैं चलो सिखिखिजम से हो, तो यह बोला कि नहीं मेरे को अपने प्यार को बढ़ा करने लिए लोगों ने उसका भी बड़ा तराज करा कि एक ट्रांस्जेंडर ने शादी कर सकते हैं गुरु गरंज साब जी के आगे, अकाल तकह साहब का हमारा रूल है, वो 2005 की रूलिंग है, जो आज कर लेटेस्ट आगी, शाहिद कोछ लोगों को अपने प्यार को बढ़ा कर लेटे तो मैंने अपना प्यार से मतलब शादी उसके साथ कर ली और शादी की तो लाइक उसके बाद हमारा चलता रहा फिर हमारी रिशेप्शन हुई उसे दिन रिशेप्शन ती, JW Marriott चंडीगड में है, तो वहां पर शादी हुई, तो वहां सुधकित, उसके गाएं के तेन-चार लोग आ रहे थी मिठु के उसके साथ के साथ, उसने अपने ममी पापा को ने बताया मुझें पता नि था कि इतना पड़ा उसके दिल में मतलब छलई密 कि उनको क्यों ने बता रहा मुझे बताया हुई उसने अपने मम्न anyway पापा को प तो मुझे नहीं पता था कि ये मेरा यूज कर रहा है मेरी शादी के पहले इसने यूथ कॉंग्रस के लेक्शन लड़ी जब आपने पहले इसे भी तोड़ी देर पहले ये बतायते अपनी अपनी मा की सर पर आत रहा है मुझे वाटसैपी बेजते ही ना वोटसैपी बेज देते थे मतलब सर प्याद कि ये मेरी ममची है और ममा की कसम लगे मिरको फोटॉ सबकी ही दिखा रहा रही चाहर है ै अच्छ वो सामने से नही। मेरा भी बहुत मिस्यूज किया जा रहा है मिठु की तरफ से आजकल तो है उसने मुझे बहुत बढ़ा मतलब मेरे साथ ये करा ये दोखा करा मेरे साथ तुसमें फिर मतलब शादी के पहले हमारे उसकी 2019 में एक यूद कॉंगर्स को या लोग है सेक्टरी और चीफ सेक्टरी की वद्लम चॉनाब थे तो उस चनाब में मैंने इसको खड़ा करा पंजाब की उससे की जो लेक्षन थी तो उसमें काफी सिंगरों से मैंने उसका प्रमोशन करवाया उस चीज का उसका यह रोख था उस टाइम जिसको पेड़ बॉलते हैं ट्री तो यह उसान था मैंने अपने अपने असने कापीन में में घैतलवे afag helped me ट्रीक मयत्य कें अपने निब परमाद मोगल ओस गोने करो किसी आता है को यह जांपा यो नहीं करा एक भी कुण के विपाक इनने करी पारتले हैं इसने बात बॉली थी हैं कि मैं मतलब बुझ प्रवाद से हूँ, सिम्रन मेरे पास कुछ नहीं है, मैंने बोला भी मुझे रब का दिया हुआ मेरे पास कुछ है मेरे बुजर्बोनी मुझे बहुत कुछ दे रख है बदलब मैं जो लॉनली लेस थी उस करके मैंने इसको एक्सेप्ट कर ले भी कोई बात नहीं जब मैंने तुम्हे अपना सब कुछ मानी ले तो पैसे की क्या बात है ना तो ये वंदा देरे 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 फाइनेशली यूज करने लग गया मतलब मुझे मेरी ये मैंने उसको ये पैदा करती रही प्यार के बीच भी चलो कोई बात नहीं है ना हमारा मतलब मतलब दोनों ने रहना तो क्या इसमे कोई बड़ी बात मेरी बड़ी बात नहीं थी वो मुझे खुद को भी अच्छा नहीं लगता था कि मैं अपना च्छे तरीके से रहती हूं जब जब ये घर पे जाता है एक दौ दिन के लिए तो व अच्छे तरीके से नहीं रहता है तो वो मुझे चुद को भी अच्छा clam intent słab कर से जादा बढ़ के मानली को एपनी जादा बड़ के माना सिम ऐ को धीरे भी अपस में मुलाकात भी होगी इस ने बताया धाया अपने तो इसके मादर भी मेरे साथ बात करते रही पॉन पे, सारी बाते वो मिठु से जो शेयर ना कर पाती थे वो मेरे से करती थी, तो फॉन करते रहते थे दिन रात, आज भी उसकी ममी का नंबर मेरे फॉन में सेव है, तो पुलिस को भी मैंने ये बोला है कि अगर आपको नहीं तो आप उसको लोकेशन निकलवा कर देखो कि वो मुझे मिलते थे या नहीं मिलते थे, तो उन्हों ने भी मुझे एक्सेप्ट कर लिया थे, वो यहां तक बोलती थे, कि अगर तुमारे बेबी ना हुआ, तो हम अपना छोटे बेटे का मतलब उसकी मैने शादी करवाई, तो उसका बेबी होगा, तो मैं तुम्हें दोंगी उनसे लेकर, तो यहां तक बाला अडॉप्टेशन के बारे में उसकी ममी ने मुझे बोला, जब उसकी ममी को पता था कि में किन्र हूँ, इसलिए तो उन्होंने अडॉप्ट करने के लिए बोला ने तो यह तो अब को पता, आपको भी पता है, उसमें बाद में तो मेरे पी एक फैब्रीकेटर वह पर्चे होगी थे, तो उस करके मुझे थोड़ा अंडर्ग्राउंड होना पड़ा, तो वहां पी भी मेरे पास अपना सेपरेशन जैसे कोई बंदा करता, तो पता चल जाता है, तो मैं सोस्त रात को वेटिंग में, दिन में, हर टाइम वेटिंग में, चलो मुझे यह लगता था, यह नहीं जो जो यह पॉलिटीशन है, चलो इनके आते जाते रहते हैं लेकिन एक नमबर मेरे लिए स्पैशल लिया हुए था इन्हों ने बोला कि यह मेरा लग नमबर है, मतलब मैं इ काफी दूर गई हुए थी मैं काफी loneliness में वहां पर फिल कर रही थी बड़ी tension में थी बहुत गबरा रही थी तो इसका कोई अच्छा response नहीं आता था एक मुझे ओधर की कि अच्छा पर रही थी तेंशन एक इसकी तेंशन एक और उससे भी जारा टैंशन मुझे इसकी सबसे बड़ी तेंशन तो इसने बहुत बड़ा मेरे साथ दिदी हे दोखा करा आके फिर उसके बाद इसके न मेरे मतलब इंटेरिम बेल हुई वहां से आफ्टर बेल में इसके दो डाम नहीं लोगई तो कि मिं अम्रे सर जा रहे हैं तुम्हारे से नहीं से आप्रेशन चाहता है वह तुम्हें मिलना नहीं चाहता है तो यह मतलब पता नहीं कहां देदी फिर वहां से एक दिन लगाके आ गया गाओ में रहा क्या रहा एक इसके साथ और एक बुड़ा स है किसा इसका फ्रेंड है वो हरजीत है उसका ना वह भी गाउं का ही है वो भी इसके साथ ये मतलब पुठे सिद्धे काम मिठ्व से करवाता रहता है उसका भी क्रेक्टर को इतना अच्छा नहीं है बुड़े का तो वह बुड़ा बहुत चला के उसने अपने घर में उसको ब हाई मेली तो श्रॉख उनमेल गंतो फिर मतलब मुझे घर में ज़ती contains ही उसके रहना ने चाहता यह मतलब बहुत ऐसी है वैसे पता नहीं क्या क्या के लिकेशन इसने मेरे पर लगाई तो वह कंप्लेट इसने जब दे तो उसके फिर में गई वहाँ पी मैं एक दम शॉक्ड की मिठो ने मेरे चलो मेरे से पहले यह था कि चलो हजबन वाहित में बहुत सारी बात हो जाती है क कि यह थाने में तक मतलब वह कभी जाएगा ने मुझे पूलिस वालों को फोन आया से चोगा कि मिठो की सरपंच की मम्मी ने मतलब तुमारी कंप्लेट दी में उनको तुम्हे अपना रभ मानती हो जिनोंने अपना बेटा मुझे सौंप्रक है मेरे पास आता जाता है तो व मुझे पूरा काम तो जगणा झाता थार जाता जोता ह। मुझे पूरा कॉम्धंस मिं बखाता टाग ह०ा KEम के साथ मेरेम उनको बहुत प्राउट था उसकी ममा को मेरे पर तो उसकी ममा सी मेरे बात होती रहती थी तो फिर मेंमा कि offer pointty उनके में अनकी मिरे में बताया वो भी बहुत अच्छे हैं दोनों तो मैंने वो इनके बोस है मिठ्धु के तो उन्होंने भी मेरे बड़े अच्छे तरीके से बात सुनी उन्होंने रिजॉल्व करवाने की कौशिश करी लेकिन मिठ्धु ने मतलब कोई मतलब उनको रिस्पॉंस निदिया उनको बोला अच्छे लगा कि वो सेप्रेशन क्यों चाहता है शादे करवा के सब कुछ करवा के मेरी इनसल्ट करवा के इसना हाइलेट होके मलल वैसा उसने क्यों कर रहे ये मुझे भी आपने फइनासली उसकी पिछे आपने कितनी स्पेंट कर चुके हैं और इसके बावजुद भी औ अपनी एक समाच के अंदर अपनी एक अच्छे विक्ति के तोर पर स्टैंडिंग होने के लिए भी तुमने बैकबोन बने रहे उसके लिए भी तुसके बहुत जुद भी आप वो इगनोर करते रहे और एक अपना दौरी चेहरा मतलब एक चेहरा अपना एक परस्नली लाइ तो तुम्हें समझ भी नहीं आए बेच में पैचानने के भी मुझे नहीं मिला है मैंने को ममा को कई वार कंपलेट करी कि ममा देखो यह ऐसे करते हैं मेरा फॉन अठाती कंपलेट मुझे टेंशन हो जाती है क्योंकि मैं फिर अकेली हो जाती थी ती शाम को दिन में तो मेरा स्पेंड हो जाता था और आज को मैं अकेली नि रह पाती थी तो फिर यह आ जाते थी मेरे पास रोज है ना तो वह कहते थी नहीं सेबरन वह बेजी है आज में में वह रिस्पोंसीबल है आज गाउं में यहां पे जगड़ा हो गया वहां पे हो गया यह हो गया वहां में फ अपने बताने के बाद ही तो आमें पता चला है तो अपने पहले बताना ने कभी मैंने कभी आज तक इंटर्व्य दिया ही नहीं है इस बात का वो मेडिया वालों ने बहुत पोचा कि इम इँसा चुझ सिम्रें जी सीम्राइ जी आपकी शादी होई थी तहीं कियाका है जो इसकाद के मैंने करना ने करना दो। यह झाली थी मैं बहुत नहीं है विडियो जी कि य्जह अनिजह है, पर दोख़ whipped उपúcकर लिए शादी आ झाली होई रिक्नाडिव तोग मैं शपकर ग है बिलकुल झाली तो उसकी शाधी तुम में एक दोसाल ईृट पाध लिलेशन शीप में रहे है तो उसकी बात तुमीन किन्नर नाम से पैचानते हैं तो इसे पहले उंको पता नहीं ता मैं किन्नर्चे से शाधी कर रहा हूँ तो उसकी बात पिर उनकी कि बोलने कि क्या मतलब है मतलब जैसी हमें शाहिद वो ये इंटर्विव देखे देखे अपना वो इंटर्विव भी देगा तो मैं ये चाहती हूँ वो अपने ममी पापा के सिर पी हाथ रख के कसम खा के बता दे पोरी फैमिली वालों को क्यो उसको ये नहीं पता था कि मैं क कमएं और वगनन आए लूं को सब पता था जब में हर्स फैसिलिटी उसको देती थी सब कुछ करती थी सारा कुल। सार फτε्टा को बदैतीर नहीं अब में नहीं भाई इसका थोड़ा सा होना चाहिए उसको गाड़ी लेके दी फिर उसको जैसे कपड़े चाहिए होते थी ब्रेंडेड मुझे अच्छा नहीं लगता था जब पहले पहले वो मुझे मिला है तो पहले मुझे यह लगा कि चलो कोई बाद ने अगर गरेब है तो बात को कर्म को दिया थी तो कहँ अपनी को इनके भाद में एक है करती ती मेने करती थी इनकी सब से पहले करती थी कि हम अगे लेकराना मिठो को हाना तो चलिए कोई ने आप इतनी अपने आपको कमजू ना बनियेगा मगर में दोस्तों तेखिए मैं अपना आपका बात काट रही हूं, मगर फिर भी मैंने अपना ये एक सिम्रन नहीं है, ये अमारी कम्युनिटी के अंदर, तो बहुत सारे ऐसे सिम्रन जो दो के काके बैटे हैं तो फिर उसके बाद आती है, मतलब फिर उनने अप्लिकेशन दी मेरी उसके बाद, तो फिर ये माने नहीं मतलब में आती जाती रही ठाने में भी मैंने दिया ब्यान, मुझे तो ये था कि शाइद बैसे लड़े हो, बिचलो कई बार बंदे की कोई मिसंडेस्टेंडिंग हो जाती है, शाइद रिजॉल्व हो जाएगा, लेकिन फिर इनों ने इनके फ्रेंड्स को मैंने पूछती रही कि मतलब मिठो का क्या वी हुआ है, तो वो कहते थी कि नहीं वो तो हमें ये कह रहा है मिठो कि मुझे तो पता ही नहीं कि सिम्रन मुझे बाद में पता चला है शा कि मतलब सिम्रन ने ऐसे करके शादी करवाई है कि अगर तो मेरे से शादी ने करवाओगे तो मैं तुमारे पोरे किंणर लगा करना तुमारे गाहों में तुमारे बेस्ती कर दोगी जबकि वो पड़ा लिखा सरपंच है, रिस्पॉंसिबल परसन है, उसको सब जानते है, अब भी वो शपार्शे लगवाता है, मंतरियों की, कभी किसी की, कभी किसी की जहां में अप्लिकेशन देती हूँ, चलो बहुतो चलो नहीं बोदर किया जाता है, मैंने भी उनको बोला, सब को बताया है, इसके बारे में पूरे पंजाब के जितने भी कॉंग्रेस के लीड तो उसके पास तो बाते हैं तो उसके पास एक गई और भी खना तो अथ किसी ना किसी को बॉल के में मेरी दलता है तो ये तो उसका बिल्कुल जूट है, कि अबालब अलग होने के बाती बाते है। Ne semmess 소quito壓idores बनाते हैं, मतलब सेंगे पेचान पाए तो फिर उस तेम पेचान पाए तो फिर दो साल बात तुम कैसा किनर निकल गई बात ऐसी है मैं आपको पहले भी बताया जब मेरे साथ यह गोमने फिर ने गाते थी ना फिर मनाली भी गए तब से हम दोनर रलेशन में थे दोनर रलेशन में थे और अपना शाद कि अगले दिन की फोटो में दिखा रही है उसमें किनर बैठे हैं शादी में किनर है उसके दो दिन पहले वो बठना लगाते हैं हमारे उसमें भी किनर लगा रहे हैं तो वो सारी फोटो में दिखाया जाएगा कि किनर हल्दी लगा रहे हैं किनर शादी करवा रहे हैं साथ में किनसफें तो मेरलब यह कैसे मेरल को क्लियर करें तक यह बात सुनने में आ YEA मैं यह बता रही हो कि अगर मेने सुनने में तो नहीं गये था उनका आमिना सामना प्D ंद авिक की तरह सोच शूच आρχो कार नीक है तो हम वोमेंट स ellोगर देख गया तो तो हम टॉंच सुछ किया गए है तो एक्सफ्ट करना है तो फुमेंट सेल से हमें। हम इस अपपील की है हैं आप친 में ङद गई तो मैं किसी रेमीडी की थी तो मैं मनिशा गुलाटी में का नाम सुनती थी हमारे डिरेक्टर है वो अपना पंजाब राज महला कमिशन जो है मनिशा गुलाटी तो मैंने उनको भी एप्लिकेशन मर्लब दी वहां पे मैंने केस डाला यह वह अच्छी जस्टीज है तो वहां पे हमारे दो तीन हेरिंग्स हुई पहली हेरिंग पर मिठू नहीं आया उसका एंटीमेंट करा गया तो एसे चो को यह बॉल देता क्योंकि गाओं का सरपांचे पहले भी मेरे पास कम्पलेट आई थी कि किसी का सम्मन हो या कोछ हो यह अपनी फ्रेंड्स की बड़ी मदद करता है एसे चो के साथ मिल की जब प नहीं को पिल वह बादे कि एक दिन पहले भी स्को इंटीमेट करो उसके लिए इसको इनटीमेंटेशन दो तो उन्होंने बड़े स्टिकली सको बला कि इसमार तो आऊ आई नहीं अपनी स्टेटमेंट कि मुझे पता नी था सम्रन ने मुझे बहला लिया, शिम्रन ने मुझ मार सकती थी जूठी जूठी बाते उसने बहु बोले तो मेरे दिल में और नफरत भरते गई उसके बारे में कि ऐसे मुझे कहरा बताओ ना तो फिर उसके बार मैदम ने फर्स्ट हेरिंग में उसको भी बोला अगर तुम्हारे पास कुछ ऐसे प्रोफ तो तुम भी अपनी ल है मुझे भी बुलाया मैं तो गई अपने टेंडर लगा कर आई वहां पी तो यह उस पे भी नहीं है उससे पहले यह बरलब काफी फॉन-फॉन करवाते हैं वह पार्शे लगवाते हैं हमें भी पता चल जाता है मैं भी पलिटिकल लीडरों में आना जाना लगा ही रहता है तो बैठना उड़ना हमारा भी है तो पता चल जाता है तो फिर मैंने उन लेडरों को बोला कि आप इसकी हल्प क्यों कर रहे हैं आपने अपने यूथ कॉंगरस में ऐसे फेक परसंस को रखा हुआ है तो यह अच्छी बात है अगर हम पर टेस्ट करेंगे तो फिर आपकी र अगर मोड पे में हर इंटर्वी पे चाहिए हर लोगों की साथ मैंने यह बात जरूर बाती हूं कि गुड गवरनिस इस नौट पॉसिबल वित ओट अवनिस्टी तो यह पार्टी चाहिए कोई भी पार्टी हो वो हर पार्टी में एक वह अवनिस्टी बंदा होना चाहिए और उसकी साथ साथ अमारा कोई यह मक्षद नहीं था कि हम किसी पार्टी के लिए या किसी और किसी वेक्ति जो मैं यहां पे बैठ के किसी पार्टी का विरौद नहीं कह रही जस्ट में यह बता रही थी कि ऐसे ऐसे यह प्रोच करवाता रहा जब यह प्रोच करवाता रहा मैंने ऐसे जस्टीज कोई भी देखी नहीं मैंनिशा गलाटी मैंडम बहुत अच्छी है वह उनका बहुत नाम है बड़े मैं देखती रहती हूं वहां पर जब मैं जाती हो दो दो सो लड़कियां खडी रहती है उनको सब को रिलीफ दिल्वा कर भेजती है तो मैंने भी केस कि मुझे भी रिलेफ दिल्वाएंगे तो मतलब मैडम के पास में मैंने जो एप्लिकेशन दी हुए थी मेरा केस चल रहा था तो बोनों ने ये नेक्स रेमेडी में डाला मेरा केस ब्यूरो फ इंवेस्टिगेशन में ये देखो क्योंकि जब ये ब्यूरो फ इंवेस्टिगेशन वालों से भी और मैडम से भी एक्सपेक्ट करती हुए कि मेरे लाइफ का ये जो इंसिडेंस मेरे साथ हुए एतना बड़ा ये मतलब कराइम हुए एक तरह का मेरे साथ तो इस चीज की उसको उसके गुनाहों की मतलब जो सजा है मिठोर लड़े को मिलन आपके रिलेशन शिप पहले जब आपको उन्होंने अपनी तरफ जो इंप्रेस कर रहे थे उस तेम पे तो कुछ न कुछ तो कर्चा किया ही होगा आप पे पैसे पुसे आज तक उसनी मुझे कुछ नी दिया तो अभी लास्ट में आकर मुझे थोड़ी प्रोब्लम होगी थी तो जो वो मैंने पैसे दे रखे थे ना उसको मैंने मिठों को बोला मुझे हल्प चाहिए भी तुमारे से तो मैंने बड़ा हसके बोला मुझे शरम भी वो चाहिए तो मैंने कुछ पैसो की मेरे को हेल्प करी थी दिया था तो वो इस करके किया था क्यों कि मैंने अल्डड WAटी अध्यू mental को पैसे का अपी दिय रहती थी थी है अभी वो जो पैसे करते थे ता कि मुझे वहां चाहिए मैंने इसका देना स्न के पर बासं देती थ तो अगर मैं नहीं भी देती थी यह मुग बना कर भी दिए canvas, और मुझे बैठा रहता था तो मुझे मुझे मजबूरी में फिर देना पड़ता था फिर सब कुछ करना पड़ता था मैंने भहात कुछ जहल इसके पीछ हशे जो मैं अभी इंटर्वी बिटाते हुए मुझे खुद पे भी आजकल शरम आती है कि ऐसे इंसान के साथ में कनेक्टेट थी है तो इसको मैं अपने बैड लग की मानती हूँ कि वो मेरे मेरे बैड लग था जो उसने गुना किया उसको उसकी सजा मिननी चाहिए मतलब और मेरे दिल में डुख मुझे रोज लगता है यह सब बाते हुछ नहीं को सब बहुत लगता है लेकिन जनरेशन के लिए आपने बहुत अच्छेमिग नियुथ जनरेशन जैसे हमारे ट्रांसजेंडर्स कि निए जो बच्ची है आजकल चोटी उमर सिटेने इस में अपना फ्रेंड्शिप कर लेते हैं अना बाइलोजी कली तो हम गुर्स ही होते हैं ड्रांसजेंडर्स से इसी प्यार को लेके यह पागल पन जो यह है हमारे समाज के अंदर सच्चा प्रें नहीं मिलने वाला है अपनी समाज के अंदर देखो मिठो लड़े ने तो यह इतिहास पेदा कर दिया है और आप अम्जाब का मुझी कहते है कि फर्स्ट केस है आफ़नी का यह यह कहते है तो मैं रची है कि इनन समाज में मिठो ने यह त्हहास रच दिया कि हम लोग यह षादि करभा के भी तुमें कॉंफिडेन्स में लेकं आपे तुह को सथसस्य के रहें मतलब रच दिया कि इनर समाज में हम लोग शादी करवा के भी तुम्हेंा देशा वी की तुम्हेन कर ले झो फिरभी Summer ऑग नहीं आपाए बहुत सारे सिम्हे अरो मुहालब सा चलेग एब शुम्हित अवट महले हम जाये में अजी की इंट्रवीय करने का मेरा मकसद यह है कि जो जैनेरेशन है वो अभी भी मज़े बहुत सारी बच्चे फॉन करते हैं मेरा फ्रेंड्स करती है मेरी कि सिम्रन हमारे साथ भी ऐसा हो रहा है यह है वह में उनको भी सुझेस्ट करती हूँ कि कभी आपने आपको मतलब वीक न समझो हम सॉलेड है जब हम गाइधि करों, पेरी आपको फॉड़ा से वह मंतले हैं में उनको इनर माननती हूँ हम तो मरद है जो अपना इन उनको करको कर करके देए ते है एक हीज़ा जो हो बोला जाता है हीज़ी तो सालि यह है जो चूड़ी डाल बैट जाते है हमारे सामने हम अर влиinge को में मार पस य कि तो ऐसे लोगों से हुमें बचना चाहिए एसे फिग लोगों से हमें प्यार्नी करना चाहिए और मैं जणरेशन को यही मैस smith कुरा है कि अप्या तो मैं तो यही उमेद करती हूं कि वो मुझे इनसाफ दिलवाई तो कुछ लोगों ने मेरी बड़ी कंप्लेट्स करी वहां पर जाके मनिशा गुलाटी मैम को भी मेरे अंटी-पार्टीज वाले जो है कि नहीं यह सिम्रन तो मतलब केनर है यह मतलब ऐसे है वैसे है तो यह मुमेंज कमिशन के पास कैसे चलीगी तो मैडम को मैंने भी बोला कि मैम आप क्या करोगे वो ऐसे बोल रहे है वो कह रहे है कि आप में फिलिंग्स तो है ला अच्छा, Shimran, मैं एक बात और पूछना चातीय। एपसे तो फर्स्ट अपल वो आपसे कैसे अट्रैक्शन होय आप पे जो मिट्टू लड़ा जो है वो आपसे कैसे अट्रैक्शन हुआ है और तुमारे कैसे उसके साथ अट्रैक्शन हुआ है ये तो बताए नहीं आपने एट्रैक्शिं берकोंत्ए उसको तो इसकरके वह साता जाता रहा, ऊसने मेरे कोता में उसने बाते चिते करता रहा, सारी रात lei करता रहता था जब हम झालिन जाते थे तो वह भी मेरे पास उने जाने लग्या था कॉन्टिन्यूस डेरे में आता जाता था तो वह एंजोएड एवरिधिंग, वह एंजोएड विद माइपार्ट, विद माइवरिधिंग, वह एवरिधिंग, वह एंजोएड रहा तो उसकी ट्रेक्शन बढ़ती गई तो मैंने उसको यह भी पूछा, कि मैं मतलब जैसे हम लोग केंडर होते हैं, तो मिठु अप सैटिस्फाइड हो हमारे जाएड आफ्ट तू यहां मैं पूछ बता रही हो, लेट मी कम्लेट, वह तो साल बात, वह तुमारे प्लेम लगा रहती थी, कि आप सैटिस्फाइड हो, बताओ Shopify कहसं से, वह कहता था हाँ, मैं सैटिस्फाइड हो, मुझे तेरसे बिना और कुछ नहीं चाहिए, मैंदें बेलकुल सैटिस्फाइड हो, लेकिन बाद में जब महा सोच सेपरेशन करने का सौच नहीं लग गया है, तो सपरेशन करके वह बतलब वह बलेम लगाने ल कि अगड़ नहीं थी कि तुम लड़की नहीं थी यह ती फोरी तरह अरत नहीं है तो फिर वो दो साल तक आपकी साथ कैसे उनकी रिलेशन्चित रहा हूं कि कैसे वो करते तो आप मुझे एक बात बताईए, वो पड़ा लिखा सरपंच था गाउं का, तीन एज में वो चोटी उमर में वो कहता है कि मैं चोटी उमर का सरपंच हो, यूद कॉंगरस में, तो आज कल ऐसा कौन सा लड़का है कि हम किसी के साथ हम दो जने रूम में हैं तो कौन क्या उसको पता नहीं चला कुछ भी सब कुछ उसको पता था, यह उसका एक बलेम है, और यह फेस तो आपको पता यह दिदी हम तो शुरू से करते आते हैं, पहले हम अपनी फैमली से अलग लेकिन प्रैक्टिकली हमारे साथ होता है वह चेज़, वह दुख, वह धरद वह हम महसूश करते हैं, फिर उसके बाद हमारे गुरु चेलों में फिर फिर हम सुसाइटी में फेस करते हैं, ०िर हम अलग तरह के कोमेंड्स, कॉम्प्लिमेंट्स, वह मिलते हैं, वह सब फैस करना पड़ता है और यह तो अलग किसम का सब स्वों फेस मेरी जिंदगी के मेरे लिए कोई माइन नहीं रखते थे देखो मतलब हम सच्चे मैं तो बहुत मतलब दिल से जैसी में शकल से दिखती हूँ मैसी अंदर से भी हूँ मेरा तो बहुत क्लीन माइंड़ हूँ है तो बस इसी चीजों का उसने नजायज फ्यादा उठा ले मिठू लड़ीने मेरा चलो आने वाले समय में आपको जरूर नयाय मिलेगा ओडियन्स को भी पता है और आपको भी पता है लाइफ में स्टार्टिंग में हमें बहुत दुख चेलने पड़ते हैं पहले हम अपने पेरेंट्स को चोड़ते हैं पिर हम अपने भाई बहनों को चोड़ते हैं फिर हम सु माद आवाम कि एक है करने आपक एपने आपना के आपके में घाप और चलती रहतनी है खरस अचाव को है तो ध्रना आपना मुखालत को यह जंगत करते हैं ₹ जेलते जेलते तो हम लब बहुत पर्शान होते हैं सारे हमारे जो सीनियर्स है हम उनको भी देखते हैं तो वो अपना सब दुनियावी चीजों से हट के अपनी लग विफ रहते हैं हमारे organizations हैं, हम उनमें जशन मनाते हैं, कोई परोग्रम्स करते हैं तभी कुश करते हैं, वो मतलब हमारी society के होते हैं तो लोग हमें प्रॉपर एक्सेप्ट नी करते हैं अनको मतलब हमें देख के कई अजल से थोड़ा नी लेके ज़ते हैं में जो मैं यह बूल गी थी जिसने मुझे बुला दिया था कि सिम्रन आपके इनर नी हो आप मेरी वाइफ हो में तुम्हें अपना वाइफ वाला दर्जा दोंगा तो इस मतलब तुम्हें मतलब बिलकुल अपने साथ रखोंगा मतलब बहुत कॉंफिडेंस में मुझे लिया उनोंने तो वो मिठु लड़ा जो मेरी लाइफ में आया था मतलब मुझे यह था कि चलो इनोंने बहुत अच्छा मुझे एक उपर्चुनिटी दिया लाइफ का हना तो मैं बहुत खुश थी मेरी से पहले जब में उनके मुह से यह सुनती थी मैं तो मैं तो मतलब यानी त बाद में मुझे यह नहीं पता था कि मूझे यूज किया जा रहाeren है। तो डिय ог 받ूं को बच्छों को जो हमारी जैनेरेशन है कै कहते हैं? वे जह उन को एह भी, मतलब बच्चे जो है ना मी थुका एटे है, मारे ये बोला बाला, जो जह प्योंग हूते है तो लोग हमें लूटने के लिए ऐसे आते हैं मतलब कि पतने यह क्या जानवर है कि क्या है मतलब बिलकुल जानवर वाला बहेव करा जब मुझे यह पता चला में थुका कि जब उसने मुझे काटिया मतलब एक लड़की नहीं कि यह मतलब किनना रहा है मुझे बाद में पता चले यह बात में तो ना मेरे दिल में बहुत हर्ट कि वो लिए इसमा में सब कुछ है, मतलब मुझे सुनके बहुत दुख लगा, बगो आने तो करना करना ही है, मैं तो यह चाहती हूए कि Justice, मतलब जहाँ जहां मेने डाला कि मुझे आप पूरा इंसाफ मिले, मैं यह चाहती हूँ कोई नहीं, दिल चोटा नहीं करते, जरूर आने वाले दिनों में मैं आप देविल कुर्णा ने करती, मतलब सॉलीड हो के, स् स्ट्रॉंग हो के, लढ रही हूँ। वो एक था था, कि ही, मैं उसके बिना नी रहती थी, मतलब रात होती थी, तो मैं उनको फिर से अब सWर करने घर जाती थी तो तो वो अब 27 साना है तो अभी में रहरी हूँ, छे महीं एने से जिन्दा ही हूँ, कोई मरी तो हुए होने में, लेकिन मैं बतलब अब मैं सिर्फ यह चाहती हूँ कि मैंने अपने आपको खुद को इंसाफ दिलवाना है, उस आत्मा को इंसाफ दिलवाना है, कि जिसके साथ में इतना बड़ा कि वह अब लोगों के हाथ में है, कि वह मतलब कैसे मुझे वह जस्टिस दिलवाते हैं, कैसे मुझे इंसाफ दिलवाते हैं, यह अब मेरा यह जो दोखा है ना, यह लोगों के हाथ में है, यह लोगों के हाथ में हैं, यह लोगों के हाथ में हैं, यह लोगों के हाथ में हैं बगवान ने जो करना वो तो उसके साथ होई जाएगा तो अब यह मतलब यह सब लोगों के हाथ में ओडियन्स के लोगों के मतलब बड़े-बड़े ओफिसर्स के मतलब जो अपी कुछ उसका हो नहीं रहाचार महीन होगे वो हर जगा अपनी अप्रोच डिलवा देता है जो प्लिटिकल प्रेशर दिलवा देता है वो मुझे कहता तो कि मेरा तो कुछ नहीं कर पाएगी ऐना ऐसी बाते वो करता था तो मैंने क्या करना थे मतलब जैसे मुझे इतना बड़ा दोख़्ा दिया मेरी लाइफ में आके उसने इतना बड़ा खलबार कर दिया है नहीं मेर भोगत लोझ जो मेरे को हूँ जो ए मेरि लाइफ ही कि कर दी मुझे ऐसी लगता कि मेरी लाइफ सपोइल है कि जज्ज मैं जी रहे हुए मुझे ऐसे लगता है मैं तब खुश होंगी जब वो दोखे का influencer मुझे मिलेगा दी इधी कोई मिलेगा